साल 300 बीसी एक वॉरियर एयर बैटल फ़ील्ड में लड़ते लड़ते शहीद हो जाता है। मौत के बाद 10 दिनों तक उसकी बॉडी वही फ़ील्ड पर पड़ी रहती है, लेकिन 10 दिन के बाद उसकी बॉडी को जब बरामद किया जाता है तो मानो उसकी बॉडी ज़िंदा लाश की तरह होती है, क्योंकि उस बॉडी पर सड़ने का एक भी लक्षण नहीं होता। पर यह तो कुछ भी नहीं था, क्योंकि असली ट्विस्ट तो उसके फ्यूनरल के दिन आता है, जब बारहवें दिन अपनी फ्यूनरल के दौरान एर मौत को चकमा देकर उठ जाता है, ज़िंदा हो जाता है। अब इसे ऑब्वियसली देखकर वहाँ पर सभी लोग हैरान हो गए। पर उससे भी ज़्यादा हैरतअंगेज बात तो यह थी कि एर का मौत के मुँह से निकलने का एक्सपीरियंस क्या था। ये चीज़ कईयों के लिए एक मिस्ट्री बनकर खड़ी थी, पर अपनी मौत को जीकर लौटने वाले एर एकलौते व्यक्ति नहीं हैं, बल्कि आज के ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में पाँच परसेंट लोग अपनी मौत को जीकर लौटे हैं। और उनकी कहानी भी एर जैसी सिमिलर ही होती है, और इन कहानियों को साइंटिस्टों ने खुद प्रूफ करके भी दिखाया है। लेकिन ये कहानियाँ कौन सी है और ये प्रूफ्स आखिर क्या है? आखिर साइंटिस्टों ने इन near-death experience में और मरते वक्त क्या दिखाई देता है, ये पता कैसे लगाया? चलिए जानते हैं हमारे आज के इस वंडरफुल वीडियो में, जिसका टाइटल है what do you see before you die. So friends, funeral में उठते ही एर ने अपने near-death experience में ये बताया कि वो मरने के बाद पृथ्वी पर एक ऐसी जगह पर पहुँच गया था जहाँ पर उसके सामने दो दरवाजे थे, एक दरवाज़ा हेवन का था और एक दरवाज़ा हेल का। और जब ये दो दरवाजे खुले तो उन्होंने हेवन में भगवान को देखा, जिन्होंने उन्हें हेवन में अपने पास बुलाया। नाउ ऑफ कोर्स ये सुनने में काफी काल्पनिक और फेरी टेल सा लग रहा है, राइट? जैसे हमारा कॉन्सेप्ट है हेवन और हेल का, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है। But you will actually भी सरप्राइज टू नो कि ये हेवन जाने वाला एक्सपीरियंस सिर्फ इकलौता एर का नहीं है। ये एक्सपीरियंस आज तक काफी सारे लोगों को हो चुके हैं, बट ऑब्वियसली साइंटिफिक प्रूफ्स ना होने की वजह से साइंटिस्टों ने इस पर विश्वास नहीं किया, पर तभी के लिए ऐसे केसेस को साइड में रख दिया गया और यह एक मिस्ट्री बनकर रह गए। बट देन आज 2300 साल बाद फरवरी 2022 में एक ऐसा केस आया जिसने पहले के सभी केसेस में से मिस्ट्री का पर्दा हमेशा के लिए उठा लिया और हमें यह बताया कि मरते वक्त इंसान के दिमाग में एग्जैक्टली चल रहा क्या होता है, यानी जिंदगी के कुछ फाइनल मोमेंट्स में ब्रेन एक्टिविटी क्या हो रही होती है। वे अब तक की पहली ऐसी स्टडी बनी जिसने हम जो सुनते आए हैं कि मरते वक्त फ्लैशबैक समय दिखाई देते हैं, इस स्टेटमेंट को सच्चा साबित कर लिया, और वो भी सबूतों के साथ। दरअसल जिस केस की हम बात कर रहे हैं वो 87 ईयर के Canadian पेशेंट की है।
जिसे मिर्गी के दौरे की बीमारी थी। उनके इस बीमारी के पीछे की वजह जानने के लिए जब ईग यानी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को डिटेक्ट करने वाली टेस्टिंग हो रही थी, तभी अनएक्सपेक्टेडली heart attack से पेशेंट की मौत हो जाती है। लेकिन मौत होने और ब्रेन के ब्लड फ्लो रुकने के बावजूद ब्रेन वेव ऑसिलेशन कुछ सेकंड तक शुरू रहे थे और इसी वजह से doctors ने ये ऑब्जर्व किया कि उनके हार्ट बंद होने के 30 सेकंड बिफोर और आफ्टर सडनली उनके ब्रेन एक्टिविटीज ऐसे पार्ट्स में इंक्रीज हो जाते हैं जो मेमोरी रिकॉल, मेडिटेशन और ड्रीमिंग से एसोसिएटेड है। इससे doctors ने यह अनुमान लगाया कि शायद वो फ्लैशबैक में जा रहे हैं। बट अब सवाल आते हैं कि कैसे इसे प्रूफ करके बताओ, कैसे कोई सिर्फ ब्रेन एक्टिविटीज की वजह से इतने बड़े स्टेटमेंट पास कर सकते हैं। एस वी ऑल नो, हमारे दिमाग में छियासी बिलियन न्यूरॉन्स होते हैं एंड दिस न्यूरॉन्स आपस में बहुत चैटी होते हैं, just like students in classroom. बस यहाँ फर्क इतना है कि ये न्यूरॉन्स एक दूसरे से वर्ड्स में नहीं बल्कि टाइनी इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं। And this signals are nothing but your brain wave, जिसे ईईजी की मदद से मेजर किया जाता है। बेसिकली ईईजी मशीन एक डिवाइस है जो सिंगल न्यूरॉन की एक्टिविटीज को मेजर नहीं करता है, क्योंकि इंडिविजुअल सेल के थ्रू क्रिएट हुए सिग्नल काफी स्मॉल होते हैं और जिसकी वजह से एक्यूरेट सिग्नल को डिटेक्ट करना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल, एक म्यूजिकल कॉन्सर्ट में हजारों लोग जाते हैं। अब ऐसे में कोई एक बंदा क्लैप कर रहा है तो क्या उसकी आवाज़ उस बैंड के मेंबर्स तक पहुंच पाएगी? नहीं ना। और अगर उसी जगह सब साथ में मिलकर ताली बजाने लगेंगे तो अब पहुंचेगी ना। और कुछ ऐसा ही ब्रेन वेव और ईईजी के साथ भी होता है और इसीलिए ईईजी ऐसी न्यूरॉन्स के एक्टिविटीज को डिटेक्ट करता है जो सेम टाइम पर सिमिलर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स ट्रांसमिट करते हैं। पर हाँ, क्योंकि न्यूरॉन्स बहुत ज़्यादा होते हैं और इसीलिए उनकी फ्रीक्वेंसीज भी उतनी ही वेरी करती है। इसका मतलब परफेक्ट डिटेक्शन के लिए मशीन में डिटेक्टिंग रॉड्स भी उतने ही होने चाहिए और इसीलिए टोटल दो सौ छप्पन इलेक्ट्रोड्स को अटैच करके इन एक्टिविटीज को मेजर किया जाता है। आपको पता ही है, स्लो ब्रेन वेव्स ब्रेन के पोर्शन के लार्ज वेव्स हैं जो कंटिन्यूसली अप एंड डाउन करते रहते हैं और fast brain waves water surface पे क्रिएट होने वाले छोटे छोटे रिपल्स हैं, जिसे डिटेक्ट करने के बाद पता चलता है कि पर्टिकुलर पर्सन का स्टेट ऑफ माइंड क्या है। वैसे गेम सिर्फ पांच ब्रेन वेव्स का है, हर एक ब्रेन वेव्स की अपनी एक अलग फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड एंड मीनिंग होती है और इन्हीं पर उस पर्टिकुलर पर्सन का मूड डिपेंडेंट होता है, जिसकी स्टडी करके साइंटिस्टों ने इनकी एक्टिविटीज और उससे होने वाले इफेक्ट्स बताए हैं।
So let's start with number एक alpha waves. This waves lies between 8 to 12 hertz. यह वेव कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड के बीच का ब्रिज है। अगर अल्फा वेव्स ने बाकी के वेव्स को डोमिनेट करना शुरू कर दिया तो वो माइंड को काम कंपोज्ड और रिलैक्स करने में मदद करता है। इनफैक्ट इस सी वेव की वजह से हम एक काम से दूसरे काम की ओर आसानी से शिफ्ट हो सकते हैं। बस ये हमारे एक्सट्रोवर्शन, क्रिएटिविटी और मेंटल वर्क के साथ साथ गुड मूड से भी लिंक्ड है। नंबर दो beta waves. Beta activities fast activities है। इसकी फ्रिक्वेंसी वेरी करती है चौदह हर्ट्स और उससे भी ज़्यादा। ये वेव्स वेकिंग स्टेज में ज़्यादा एक्टिव रहती है और mostly logical analytical problem solving skills, judgement, decision making और इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने पर ज़्यादा फोकस करते हैं। नंबर तीन डेल्टा वेव्स। इनकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी लो होती है और ये मोस्टली डीप स्लीप के दौरान ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। एंड वन मोर थिंग, अगर गलती से भी डेल्टा वेव्स बाकी सारे वेव्स पर हावी हो गए और अपना डोमिनेंस दिखाने लग गए, देन आप चार से पाँच महीने के लिए गहरी नींद में सो जाओगे। ऑन अ सीरियस नोट आप कोमा में चले जाओगे। Number four theta waves. Theta waves involved in sleep और डे ड्रीम, जिनका फ्रीक्वेंसी रेंज चार हर्ट्ज से आठ हर्ट्ज होता है। लेकिन अगर ये वेव्स नॉर्मली वेकिंग स्टेट में एक्टिव है ना, मतलब उनका डायरेक्ट असर होगा आपके फोकस और अटेंशन पर, जिसका मतलब आपको लर्निंग डिसऑर्डर तक हो सकता है। अब दोस्तों फाइनली पहुंचते हैं हमारे फिफ्थ वेव यानी कि gamma waves. Gamma waves lies between 30 तो 44 हर्ट्ज के बीच होती है और ये इकलौती ऐसी वेव है जो ब्रेन के हर एक पार्ट में डिटेक्ट होती है। हमारी लाइफ की टोटल फंक्शनिंग इसी पर डिपेंडेंट होती है, जैसे कि इंफॉर्मेशन लर्निंग, मेमोरी रिकॉल और इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग। यूं समझ लो कि ये हमारे ब्रेन का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है। अब let's move back to our Canadian patient. इस पेशेंट की रिपोर्ट में यह सारी वेव्स रैपिडली वेरी करती हुए दिखाई दी। उनकी इन पोस्ट में high frequency gamma oscillation recording के साथ ही डेल्टा, अल्फा और बीटा ऑसिलेशन हुए थे, पर क्योंकि गैमा वेव्स का प्रेजेंस ज़्यादा था और बार बार फ्लक्चुएट हो रहे थे और इसीलिए doctors इस कंक्लूजन पर आ पहुंचे कि मरने के बाद इंसान के दिमाग में मेमोरीज का रिप्ले शुरू हो जाता है और वो भी रिवर्स आर्डर में। मतलब सबसे रिसेंट मेमोरी उसके दिमाग में सबसे पहले आती है, यानी कि न्यूरॉन सेल्स ब्लॉक हो जाते हैं और फिर धीरे धीरे करके वो अपनी मेमोरी की रिवर्स गाड़ी में बैठकर सैर करते करते पास्ट की तरफ बढ़ते हैं और तब तक बढ़ते रहते हैं जब तक गाड़ी और दिल दोनों उसका साथ छोड़ नहीं देते और फिर होता है दी एंड।